गुड मॉर्निंग इस वीडियो में क्लास 12 बाइलोजी चैप्टर नमबर 6 पाधकों में जला उसोशन एम रसा रोहन की किरिया का अध्यन करेंगे आज का जो टोपिक होगा वो होगा रसा रोहन की किरिया विदी जो की बहुत मोश्ट टोपिक है बोर्ड प्रिक्षाओं में इस टोपिक से संबंदिक क्यूस्टन आपसे पूछे जाते हैं चलो तो आज हम अपनी इस वीडियो के माध्यम से इसे किलियर करने का प्रियास करते हैं हमने अपनी पिछली वीडियो में रसा रोहन की परिभासा को पढ़ा उसमें हमने पढ़ा यदी पाधकों की जड़ो द्वारा आउसोसित जल गुर्तुवा कशंक बलके विप्रीद पाधप के वाईवी अंगों में पहुंचता है तो वह क्रिया रसा रोहन कहलाती है रसा रोहन की क्रिया के लिए जायलंग कोशिकाओं की वाही का एहुं वाहीनी का मुक्य भूमी का निभाती है अब बात करत आउसोसित जल को पाधप के वाईवी भागों में पहुंचाया जाता है इसका अध्यन हम अपनी इस वीडियो के माध्यम से करेंगे चलो तो इसे समझते हैं रसा रोहन की किरिया विदी रसा रोहन की किरिया के लिए विभिन वेग्याने को द्वारा विभिन सिध्धान्त प्रतिपादित किये गए उन सिध्धान्तों को तीन रूपों में विभक्त किया जा सकता है कौन कौन से नंबर एक जैव बल सिध्धान्त नंबर दो मूल दाब सिध्धान्त और नंबर तीन भोतिक बल सिध्धान्त इन तीनों सिध्धान्तों के माध्यम से आज हम यह जान पहुंचाने का कारिय करते हैं तो इसके लिए तीन सिद्धान्थ को पढ़ेंगे नंब एक बल्सिद्धान्थ नंबर दो मूल दाप सिद्धान्थ हो नंबरी जल्दी सी नोट कर लिजिये इसकेrical इसके बाद हम पढ़ेंगे ज्ययोब्ल सिद्धान्थ छलो अव पढ़ते हैं रसा रोहण का पर्फम सिद्धान्थ ज्ययोवख सिद्धान्थ यद ज्यरूण कि रिएक पादब की जीवित को सिकाएं जिम्मेदार होती है अर्थात पादब की जीवित कोशिकाओं द्वारा ही रसा रोहन की क्रिया को संपादित किया जाता है चलो तो इसे अब अध्यन करके देखते हैं जयोगल सिद्धांद को अलग-अलग रूपों में समझाय गया अलग-अलग वेग्यानी को दुआरा इस सिद्धान्ट की पुने-वयक्या की गई कि जीवित कोशी का इंग किस प्रकार से रसा-रोंग की गिल्या के लिए जिम्मेदार होती है तो जैव सक्तिवाद सिद्धान्त में निम्न सिद्धान्तों को और समलित किया गया कौन-कौन से नमबर एक गोल्ड लेविस्की का रिलेपम सिद्धान्त नमबर दो इस्टार्च बरजर का सिद्धान्त और नमबर तीन सर जेसी बोस का इसपंदन वाद सिद्धान्त ये तीन सि सिद्धान्तों से यह सिद्ध होता है कि रसा रोहन के किरिया के लिए वास्ताव में पादप की जैविक जीवित कोशी का ही जिम्मेदार होती है चलो तो अब इन सिद्धान्तों का अच्छे से अध्यन कर दें आप इने जंदिसे नोट में नोट कर लीजिये चलो पड़ते हैं जैव सक्तिवाद का पर्थम सिद्धान्त गोल्ड ले विश्की का रिलेपंप सिद्धान्त गोल्ड लेविश्की भेग्यानिक नाम है जिन्होंने रसा रोन के लिए रिले पंप सिद्धान्त को परस्तूत किया उन्होंने अपने इस सिद्धान्त में क्या बताया उन्होंने बताया कि पादप की जीवित जायलम्रदुतक वे मज्जा करणों में परासरनिये आवर्ती परिवर्तन होते हैं इस परासरनिये आवर् सब्सक्राइब करते हैं इस सिद्धान्द के अनुसार के अनुसार रसा रोहन की क्रिया के लिए पाधप की जीवित जायलं म्रदु तक जीवित पाधप की जायलं म्रदु तक वेंड मज्जा किरणों जुक्त कोसिकाओं में परासरणियें दाब का आवर्ती परिवर्तन होता है जिसके कारण एक दाब उत्पन होता है जिसके कारण एक दाब उत्पन होता है जो रसा रोहन की गिरियां के लिए जिम्मेदार होता है उसी दाब के कारण जायलं को सिकाएं एक मज्जा किरणों द्वारा अवसोशित अन्मों को पादप अंगों तक पहुंचाया जाता है तो इस सिद्धान्त में उन्होंने क्या बताया कि पादप की वास्ताओं में जीवित को सिकाओं जैसे जायलं मर्दू तक वैं मज्जा किरणों में परासरनीय आवर्तन परिवर्तन होता है जिसके कारण एक दाब उत्वन होता है वही दाब आउसोशित जल को पादप के वाई भी अंगों में पहुंचाने का कार्य करता है तो आपको गोल लेविश्की का रिलेपम सिद्धान्द अच्छे से समझ में आगया होगा आप बात करते हैं नमबर दो इस्टार्स वर्गर का सिद्धान्द नमबर दो इस्टार्स वर्गर का सिधान्थ इस्टार्स वर्गर वेग्यानी का नाम है जिन्होंने क्या बताया उन्होंने बताया रसा रोहन की किरिया के लिए जीवित कोसीकाओं का कोई संबंद नहीं होता लेकिन रसा रोहन की किरिया के लिए पादब की जीवित कोसीकाओं अनुकूल वातावरन निर्मित कर देती है अर्थात ऐसा वातावरन निर्मित कर देती है जो की रसा रोहन की किरिया के लिए उत्तरदाई होता है रसा रोहन किरिया उसके लिए अनुकूल होती है जो आउसो के अनुसार पादप की जीविद को सीकाएं की किरिया के लिए अनुकूल बातावरण अनुकूल बातावरण निर्मिद कर देती हैं जिसके कारण अवसोसित जल के अनुप पादप के वाईवे भागों में पहुंच जाते हैं उन्होंने यह भी बताया कि पादप की जीविद को सीका और रसा रोहन से आपस में कोई संबंद नहीं होता लेकिन पादप की जीविद को सीका रसा रोहन की किरिया के लिए अनुकूल बातावरण निर्मित कर देती हैं जिसके कारण जल आसानी से पादप के वाईवे अंगों में पहुंच जाता है तो दूसरा सिद्धान्द भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा आप बात करते हैं जैवसक्तिवाद का सबसे मोश्ट सिद्धान्द सर जेसी बोष का इस्पंदन सिद्धान्द जो की बोड़ परिक्षाओं में आपसे पूछा जाता है आप पटते हैं जैय सक्तिवाद का तीसरा सिधदांत बहुत मौश्ड सिधदांत जो रश का और ने इस सिधदांत को परतिपादित किया उन्हों ता उन्होंने अपने सिधांत में यह बताया कि पाध़ को में रसा किरिया हिर्दे की धड़कन के समान होती है अर्थात पादपों के अंदर जीवित कोशिकाओं में इस्पंदन होता है उस इस्पंदन गती के कारण ही जल के अनू पादप के वाईवी अंगों तक पहुंचाए जाते हैं चलो तो सर जेसी बोस के इस्पंदन सिद्धान्त को सम एक क्नुषार जल का रसारोहन बलकुत की भीत्री कोशिकाओं के इस्पंदन गती के कारण होता है अर्फात उन्होंने बताया कि जिस प्रकार सरीर में हिर्दे धड़कने से रक्त का प्रवा होता है उसी प्रकार पादप कोशीकाओं में भी इस्पंदन होता है और उस इस्पंदन के कारण ही जल के अनू पादप के वाईवे भागों में पहुंच जाते हैं चलो तो आब इस सिद्धान्त को अच्छे से डायग्राम की सायता से समझते हैं सर जेसी बोस ने भी एक प्रकार के यंत्र का प्रियोग किया था और इस यंत्र के प्रियोग द्वारा ही उन्होंने इस पंदन सिद्दान्द को प्रतिपादित किया था चलो आप देखते हैं सर जेसी बोस द्वारा किस प्रकार से इस पंद सबसे पहले उन्होंने कुछ सामगरियों को लिया कौन कौन से सामगरी लिए नंबर एक एक पादप लिया जिसका नाम था टेलीग्राफ टेलीग्राफ पादप नंबर दो गैल वेनो मीटर नंबर तीन सुई नंबर चार बैटरी उन्होंने इस पंदन सिद्धान को समझाने के लिए टेकर 10 सामगरियों का ऊप्यों किया कौन-कौनसा पादप भारतिय मूल जातिव का पादप हैं जिसका नाम हे टेलीग्राफ पादप टेलीग्राफ पादप को लिया नंबर दो गैल वेनो मीटर नंबर तीन सुई और नंबर चार बैटरी इन चारों पादब सामागरियों को इस चारों सामागरियों को आपस में उन्होंने जोड़कर एक यंत्र निर्मित किया वो यंत्र कहलाया इलक्ट्रोनिक प्रोब इलक्ट्रोनिक प्रोब यंत्र इलक्ट्रोनिक प्रोब यंत्र की सायता से ही उन्होंने पादपो में होने वाली इस्पंदन गती का अधिन किया कई बार बोर्ट प्रिक्षाओं में छोटा क्यूशन आ चुका है सर जेसी बोस द्वारा इस्पंदन सिद्धान्त को प्रती पाधित करने के लिए किस यंतर का उपियों किया गया तो आप अच्छे से बता सकते हो इलेक्ट्रोनिक प्रोवियंतर द्वारा उन्होंने पादपो के इस्पंदन दर को नोट गिया इस्पंदन इलेक्ट्रोनिक प्रोवियंतर बनाने के लिए कौन-कौन सी सामगरी काम में लिए उन्होंने इस इलेक्ट्रोनिक प्रोवियंतर बनाने के लिए एक पाधब गैलव कि चलो अब इसे समझते हैं सबसे पहले उन्होंने एक टेली ग्राफ पादप को काम में लिया कि नाम लोग देंगे इसका कि टेली ग्राफ पादप अब उन्होंने किस प्रकारश इस पादप के इस पंदंदर को ग्यात गया उन्होंने एक लंबी सुई को लिया और उस सुई की पतली नोग को पादप को सिका के वलकुटी छेतर में प्रवेश कराया अर्था उस लंबी सुई को पादप के जायलम को सिकां तक उन्होंने आपर लिख देते हैं सुई अब इस सुई के एक भाग से गैलवेनोमीटर तथा दूसरे भाग से बैटरी को जोड़ा हूँ कि इस प्रकार्शन उन्होंने बैटरी से जोड़ा हूँ अब उन्होंने क्या नोट किया जैसे ही इस प्रोव यंतर की सुई को पादप पोसीका के वलकुटी छेतर में पहुंचाया जाता है तो प्रोव यंतर से जुड़े हुए गैलवनोमीटर में विच्छेव उत्पन होता है और विच्छेव से इसपश्ट होता है कि वास्ताओं में पादप पोसीका की वलकुटी छेतर में इस पंदन होता है तो आप इस प्रियों को अच्छे से समझिए सर जेसी बोस ने प्रोव यंतर निर्मित गिया प्रोव यंतर में सुई गैलवनोमीटर एवं बैटरी को एक साथ जोड़ा सुई को पादप पोसीका के आंत्रिक वलकुटी छेतर में प्रवेश कराया तथा बैटरी से विदु छे बुत्वन होने से उन्होंने सिद्धि किया कि वास्ताव में ही पादप की कोसीकाओं में कहीं ना कहीं इस्पंदन होता है उस्पंदन के कारण ही जलके अनू पादप के वायवियंगों में कहुंचने का कारे करते हैं तो इस प्रकार से उन्होंने इलेक्ट्रोनिक प्र लगातार इस चैनल को देखते रहें चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और कमेंट भी जरूर करें धन्यवाद